Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में हम पढ़ेंगे फोर कॉन्सेप्ट्स। पहला है important properties of rational numbers. तो इसमें पढ़ेंगे कि Rational Numbers के थ्री Properties होते हैं, वो क्या हैं, ओके। उसके बाद पढ़ेंगे कि Rational Number का कोई स्टैंडर्ड फॉर्म होता है और वो जो स्टैंडर्ड फॉर्म है वो कैसा होता है और कैसे लिखेंगे स्टैंडर्ड फॉर्म में, इसके बारे में पढ़ेंगे इस टॉपिक पर। फिर हम कंपेरिजन कैसे करते हैं, मतलब Rational Numbers में कौन Rational Number बड़ा है कौन छोटा है। जैसे कि group of four rational number दे देगा, बोलेगा कि अरेंज करिए इन असेंडिंग ऑर्डर और डिसेंडिंग ऑर्डर, इसके बारे में पढ़ेंगे इसमें। यहाँ पर फोर्थ टॉपिक पे पढ़ेंगे कि Rational Numbers को Number Line पर रिप्रेजेंट कैसे करें। ठीक है, रिप्रेजेंट करने का मतलब कि उसे दर्शाना, दिखाना कि वो Number Line पे कहाँ लाई करता है। तो चलिए इन फोर टॉपिक्स को वन बाय वन पढ़ते हैं। Important properties of rational numbers. Property number one, P by Q is equal to P into M upon Q into M. मतलब कोई Rational Number यदि आप लोगे P by Q तो वो बराबर होगा एग्जैक्टली जब हम न्यूमरेटर में एक नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे और उसी नंबर से डिनोमिनेटर में भी मल्टीप्लाई कर दें तो जो नंबर मिलेगी, ये मल्टीप्लाई करने पर कुछ मिलेगा, तो ये जो Rational Number मिलेगा वो इस नंबर के बराबर होगा। ये कह रहा है Property नंबर वन। लेकिन जो m लेना है वो नॉन जीरो इंटीजर लेना है। नॉन जीरो मतलब कि बस जीरो नहीं होना चाहिए, क्योंकि जीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो सब जीरो अपन जीरो मतलब जीरो हो जाएगा, तो कोई भी Rational Number जीरो के बराबर कैसे हो सकती है, इसीलिए इस केस में नहीं हो पाएगा बस। तो यहाँ पर एग्जाम्पल लेकर के हम देख लेते हैं। जैसे कि हम ले लेते हैं कोई नंबर टू बाई थ्री, ठीक है, टू बाई थ्री एक नंबर है और इसका हम कोई किसी नंबर से, किसी नॉन जीरो नंबर से मल्टीप्लाई करके देखते हैं तो ये बराबर आएगा। देखते हैं क्या आता है। टू इंटू यदि हम टू से मल्टीप्लाई करते हैं, टू क्या है, नॉन जीरो नंबर है, तो टू में हमने टू से मल्टीप्लाई कर दिया, फिर थ्री में भी हमने टू से मल्टीप्लाई कर दिया। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो नंबर आएगी टू टू ज़ा फोर अपान थ्री टू ज़ा सिक्स, ये इसके बराबर होगी Property नंबर वन के अनुसार, ठीक है। और ये जो नंबर आएगा इसका नाम है कुछ, इसको बोलते हैं हम लोग इक्विवेलेंट, इक्विवेलेंट Rational Number, ठीक है। फोर बाई सिक्स जो है टू बाई थ्री का इक्विवेलेंट Rational Number है। तो ऐसे ही आप और भी सारे इक्विवेलेंट Rational Numbers फाइंड कर सकते हैं। Property नंबर वन समझ ही गए होंगे क्या कह रहा है, बस नॉन जीरो नंबर से मल्टीप्लाई करना है न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में, आपको एकदम इक्विवेलेंट Rational Numbers मिलते जाएंगे। जैसे टू बाई थ्री के और भी दूसरे निकालने होंगे तो जरूरी नहीं कि आप केवल पॉजिटिव नंबर से ही मल्टीप्लाई करिए, आप निगेटिव से भी कर सकते हैं। जैसे टू इंटू आप कर सकते हैं माइनस फाइव, माइनस फाइव से मल्टीप्लाई करिए, लेकिन दोनों में करना है उसी नंबर से, ये याद रहे। तो minus five into minus five दोनों में कर दिए, क्या आएगा, यहाँ पे आएगा माइनस टेन, यहाँ पे आएगा माइनस फिफ्टीन। तो अब देखिए जो माइनस माइनस दोनों है तो ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा, क्योंकि माइनस वन से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे फिर से तो ये प्लस हो जाएगा, मतलब कि ये टेन अपान फिफ्टीन आ जाएगा। और ये टेन अपान फिफ्टीन क्या है, टू बाई थ्री के इक्विवेलेंट है, हम यही कहेंगे। तो दोनों में यदि सेम नोट्स मल्टीप्लाई करेंगे तो एकदम देखिए पॉजिटिव ये भी आ रहा है फाइनली, यदि हम निगेटिव से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तब भी। तो इस तरीके से आप इक्विवेलेंट Rational Numbers और भी सारे फाइंड कर सकते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन पूछता है कि find the four equivalent rational numbers of some number, जैसे टू बाई थ्री का फोर पूछ दिया, आप क्या करोगे यहाँ पर अलग अलग चार नंबर से मल्टीप्लाई करके फाइंड कर लोगे। पहली बार कर लेना आप टू से, फिर थ्री से, फोर से, फाइव से, सिक्स से, अलग अलग नंबर मिलते जाएंगे। दिस इज द कॉन्सेप्ट। तो Property वन समझ गए होंगे। चलिए पढ़ते हैं आप Property two. ओके, Property टू ध्यान दीजिएगा, P by Q equal to P divided by M upon Q divided by M। इसका मतलब यह है कि P में यदि कोई ऐसे नंबर से डिवाइड कर दें जिससे कि P कट जाए, और Q में भी ऐसे नंबर से डिवाइड करें जिससे कि Q कटे, तो जो यहाँ पर Rational Number मिलेगा वो इक्वल होगा P बाई Q के, जहाँ पर M क्या होना चाहिए, कॉमन डिवाइजर होना चाहिए, मतलब कि P और Q दोनों नंबर्स को डिवाइड करने वाला ये नंबर होना चाहिए। मतलब M के टेबल में P और Q भी आना चाहिए, दोनों आने चाहिए। मतलब जैसे कि एग्जाम्पल हम देखते हैं, यदि हम लेते हैं फोर अपान सेवन, अच्छा कुछ ऐसे नंबर लेते हैं जिसमें कुछ कटे, ठीक है, तो हम लेते हैं twelve upon forty eight, twelve upon forty eight. अब देखिए ध्यान दीजिएगा, ट्वेल्व और फोर्टी एट में कॉमन फैक्टर क्या है, उस नंबर से डिवाइड करेंगे यदि हम न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में, तो जो मिलेगा Rational Number वो इसके इक्विवेलेंट होगा या बराबर होगा हम कह सकते हैं। जैसे इक्वल टू करते हैं हम, दोनों का कॉमन फैक्टर हम मुझे टू नज़र आ रहा है, तो ट्वेल्व डिवाइडेड बाई यदि मैं टू करता हूँ अपान जिस नंबर से डिवाइड यहाँ पे किया हूँ वैसे यहाँ पे डिनोमिनेटर में भी कर देते हैं। तो यहाँ पर जो अब नंबर बनेगी, यहाँ देखिए ट्वेल्व में डिवाइड करेंगे टू से तो क्या आएगा सिक्स, क्योंकि टू के टेबल में सिक्स टाइम्स में आ जाता है, तो अपान फोर्टी एट में टू से करेंगे तो मिलेगा हमें ट्वेंटी फोर। तो ये जो नंबर मिला सिक्स अपान ट्वेंटी फोर, यह ट्वेल्व अपान फोर्टी एट के इक्विवेलेंट है। तो एक तो हमने Property नंबर वन में पढ़ा था कि मल्टीप्लाई करने पर इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस फाइंड कर सकते हैं, या आप डिवाइड करके भी फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। यदि हम ट्वेल्व अपान फोर्टी एट में इसका कॉमन फैक्टर थ्री भी है। यदि हम थ्री से डिवाइड करें, जैसे कि न्यूमरेटर में डिवाइड कर दिया हमने, फिर फोर्टी एट में हमने थ्री से डिवाइड कर दिया, तो जो अब मिलेगा मिलेगा हमें थ्री फोर जा ट्वेल्व अपान थ्री से करेंगे यहाँ पर तो मिलेगा वन एंड थ्री सिक्स एटीन। तो यहाँ पर फोर अपान जो सिक्सटीन मिला, ये भी एक इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है ट्वेल्व अपान फोर्टी एट का। तो हम डिवाइड करके जो नंबर मिलता है हमें Rational Number, वो भी बराबर होता है इनिशियल नंबर के। ये Property टू कहती है। समझ गए? मतलब ये जो Property है और इसका Property नंबर जो वन था, दोनों में यही काम करना था, बस हमें पिछले वाले में मल्टीप्लाई करना था, मल्टीप्लाई करके हमें एक इक्विवेलेंट इक्विवेलेंट Rational Number मिल जाता और यहाँ पर डिवाइड करके मिल रहा है। क्लियर? चलिए अब चलते हैं property number three. Okay, property number three कहता है कि A by B is equal to C by D, मतलब कि दो Rational Number यदि बराबर हैं तो इसका मतलब ये होता है। और ये कैसे आया? क्रॉस मल्टीप्लाई करने से, मतलब ए और डी में मल्टीप्लाई कर दिया गया है। देखिए ए इंटू डी और ये इक्वल टू हो गया है बी और सी में मल्टीप्लाई करने के बाद जो मिला है उससे। इसी को बोलते हैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। तो यहाँ पर A into D equal to B into C. Example लेकर यदि हम समझें तो यहाँ मिलेगा, देखिए टू बाई थ्री यदि इक्वल है फोर अपान सिक्स के, तो इम्प्लाइज, ये इम्प्लाई ये करता है या फिर इम्प्लाइड बाई, ये दोनों तरफ देने का मतलब ये है कि ऐसा दिया रहेगा तो ऐसा भी होगा और ऐसा दिया रहेगा तो ऐसा भी होगा, मतलब दोनों तरफ से वो एक दूसरे को इम्प्लाई कर रहे हैं। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो मिलेगा हमें two into six equal to four into three. तो हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पर टू इंटू सिक्स करने पर क्या आएगा, ट्वेल्व, फोर इंटू थ्री करने पर क्या आएगा, ट्वेल्व, दोनों बराबर आ गए ना। कहने का मतलब है कि बस यहाँ पर ध्यान देने की बात है कि दो Rational Numbers बराबर होने चाहिए, मतलब इक्विवेलेंट होने चाहिए। इस Property नंबर थ्री का मतलब बस यही है कि दो इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस ले लीजिए कोई भी, जैसे कि हम ले लेते हैं थ्री अपन सेवन, एक दूसरा एक बार माइनस ले लेते हैं, ठीक है, माइनस थ्री अपन सेवन, और इसी का इक्विवेलेंट कोई ले लेते हैं minus fifteen upon thirty five. आप पता करिएगा कि हमने किस नंबर से मल्टीप्लाई किया यहाँ पर, खैर आप जान जाएंगे। देखिए यहाँ पर अब ये दोनों जो हैं इक्विवेलेंट हैं। अब यदि ये इक्विवेलेंट हैं तो हम जब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो इक्वल आएगा। जैसे कि हम देख पा रहे हैं माइनस थ्री इंटू यदि थर्टी फाइव करेंगे और सेवन इंटू माइनस फिफ्टीन करेंगे तो क्या आएगा, ध्यान दीजिएगा। माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं थ्री फाइव या फिफ्टीन, थ्री थ्री या nine, one ten, one hundred five minus, और यहाँ भी मल्टीप्लाई करेंगे फिफ्टीन सेवन जब वन हंड्रेड फाइव आता ही है तो माइनस वन हंड्रेड फाइव। दिख रहा है दोनों बराबर आ जा रहा है। बस कॉन्सेप्ट यहाँ पर यही है कि हमें देखना पड़ेगा कि दो इक्विवेलेंट Rational Numbers होने चाहिए तभी ये कॉन्सेप्ट फॉलो होगा। लेकिन कभी-कभी क्वेश्चंस में ऐसे पूछता है, ध्यान दीजिएगा, इससे जो टिपिकल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो इस तरीके से होते हैं। यहाँ पर x दे देगा, x मतलब कि नहीं पता कोई नंबर है, अपान यहाँ दे देगा टू इक्वल टू, बोलेगा कि if, if x upon two equal to, six upon four ऐसा दे देगा, ठीक है, x upon two equal to six upon four, then find the value of x, then find x। तो ये क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए बड़ी आसान है, ऐसे क्रॉस मल्टीप्लाई करके हम सॉल्व कर सकते हैं। जैसे कि हम इसको सॉल्व यदि करें तो x by two equal to दिया है सिक्स अपान फोर, तो हम क्या करेंगे, पहले क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। तो यदि फोर इंटू एक्स करते हैं तो मिलेगा four x equal to two into six करते हैं तो मिलेगा सिक्स इंटू टू मतलब कि ट्वेल्व। अब यहाँ से हम x इक्वल टू यदि ट्रांसपोज करते हैं फोर को तो डिवाइड हो जाएगा ट्वेल्व में, और ट्वेल्व हम फोर करेंगे तो फोर वन जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, मतलब कि थ्री आ जाएगा। इस तरह से x की वैल्यू हमें निकल जाएगी थ्री। तो इस कॉन्सेप्ट का यूज़ करके हम इस तरह के प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, या फिर ऐसे ही रिलेटेड बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं जो आप ट्वेल्थ तक आईआईटी में पढ़ेंगे तब भी आपको मिलेंगे ऐसे प्रॉब्लम्स। तो this is a basic thing you are studying, okay. चलिए अब नेक्स्ट पढ़ते हैं standard form of a rational number. तो किसी भी Rational Number का स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है? देखिए, जब कोई एक ही वस्तु बहुत सारे तरह की दिखने लगे तो उसके लिए हमें स्टैंडर्ड फॉर्म ढूंढनी पड़ती है। जैसे कि कोई भी एक Rational Number आप लोगे तो उसके लाखों से भी अधिक, मतलब अनंत, इनफाइनाइट उसके इक्विवेलेंट Rational Numbers होंगे। जैसे कोई भी एक नंबर मैं लेता हूं, जैसे कि वन अपान टू, और वन अपान टू के इनफाइनाइट Rational Numbers हैं जो इसके इक्विवेलेंट हैं। जैसे कि हम यहाँ पे लिख दें ये two upon four equal to two upon four को हम लिख सकते हैं, फिर और मल्टीप्लाई करके three upon six, four upon eight, फिर फाइव अपान टेन, इस तरीके से बहुत सारे आप मतलब इनफाइनाइट लिख सकते हैं। There are a lot of, तो सोचिए कि सबके सब बराबर हैं। आखिर इन सभी में कौ-, किसको बोलेंगे कि वो स्टैंडर्ड है? इसमें से कोई एक ही होगा जो स्टैंडर्ड फॉर्म होगा।
और वह होगा सबसे छोटा नंबर जिसमें कोई कॉमन फैक्टर नहीं है अदर देन वन, और जिसका डिनोमिनेटर पॉजिटिव हो। तो Standard फॉर्म का जो डेफिनेशन है वो ये है कि ऐसा Rational Number जिसका डिनोमिनेटर पॉजिटिव हो और न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में, मतलब p बाई क्यू ऐसा Rational Number हो जिसमें p और q के कॉमन फैक्टर्स केवल वन हो, वन के अलावा कोई भी कॉमन फैक्टर ना हो p और q में, और q जो होना चाहिए वो पॉजिटिव होना चाहिए। ये दो कॉन्सेप्ट समझिएगा। जैसे कि मैं यहाँ पर देता हूँ minus twelve upon forty eight. अब कोई कहे कि इसका Standard फॉर्म क्या है, तो इसके लिए हमें इसको कैंसिल करके सबसे छोटा करना पड़ेगा, और यदि हम ट्वेल्व से कैंसिल करें तो मिलेगा आपको ट्वेल्व वन जा वन एंड ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट, तो लिख सकते हैं माइनस वन अपान फोर। तो ये जो one minus one upon four है, दिस इज Standard फॉर्म। क्यों? क्योंकि डिनोमिनेटर जो फोर है वो पॉजिटिव है और वन और फोर ऐसे नंबर्स हैं जिसमें कॉमन फैक्टर केवल एक ही है, one. Common factor is one, no any other number is common factor of one and four other than one, इसीलिए ये Standard फॉर्म है। और भी एग्जाम्पल्स यदि हम देखें, जैसे कि फोर अपान माइनस सिक्स, यदि कहा जाए कि इसका लिखिए आप Standard फॉर्म, तो पहले पहले आप क्या करोगे कि माइनस वन से मल्टीप्लाई कर लोगे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में। यदि आप मल्टीप्लाई करते हो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में तो माइनस वन से, तो नीचे वाला जो डिनोमिनेटर है वो पॉजिटिव हो जाएगा और हो जाएगा माइनस फोर अपान सिक्स। अब ये पॉजिटिव होने के बाद देखोगे कि फोर और सिक्स में कोई कॉमन फैक्टर है क्या, तो बिल्कुल टू है, तो टू से आप यहाँ पे कैंसिल कर दोगे, टू टू जा फोर एंड टू थ्री जा सिक्स, तो मिलेगा आपको माइनस टू अपान थ्री। तो minus four upon minus six का जो Standard फॉर्म है वो है माइनस टू अपान थ्री। ऐसे आप Standard फॉर्म निकालोगे किसी भी Rational Number का। तो आई होप आप यहाँ पर समझ गए होंगे, और यदि कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना आप अपना एक्सपीरियंस। अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, और वह है Comparison of Rational Numbers. तो ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले हम स्टडी करेंगे Number Line को। तो ये आपका Number Line है, और Number Line पर जो नंबर लेफ्ट साइड में होती है वो नंबर राइट साइड के नंबर से छोटी होती है। तो यदि हम यहाँ पर इसको नोट करें राइट साइड से, तो टू बड़ा है वन से, जीरो छोटा है वन से, जीरो बड़ा है माइनस वन से, ठीक है, ये बातें आप जानते हो यहाँ पर। अब हम समझ सकते हैं कि Rational Numbers का Comparison कैसे करेंगे। जैसे कि आपको मैं दो नंबर लेता हूँ पहले, एग्जाम्पल फर्स्ट Two upon three and यदि पता करना हो कि थ्री अपान फाइव इन दोनों में कौन बड़ा है, सबसे पहला काम करोगे जो आप वो देखोगे कि डिनोमिनेटर बराबर है या नहीं। तो डिनोमिनेटर यहाँ पे बराबर नहीं है, तो डिनोमिनेटर्स को बराबर करना पड़ेगा पहले। बराबर करने के बाद ही केवल न्यूमरेटर को देख करके पता कर लोगे इसके हेल्प से कि कौन छोटा है कौन बड़ा है। तो जैसे हम यहाँ पर देखें तो थ्री और फाइव का एलसीएम क्या होगा, थ्री और फाइव का एलसीएम होगा फिफ्टीन, तो हम यहाँ पे ले लेते हैं फिफ्टीन। थ्री से डिवाइड करेंगे फिफ्टीन में फाइव आएगा, फाइव टू जा टेन, यहाँ पर कमा दे दीजिए, फाइव थ्री फिफ्टीन, थ्री थ्री जा नाइन। तो आप क्लियरली देख पा रहे हैं डिनोमिनेटर हमने इक्वल कर लिया है, मतलब इन दो नंबर्स को हम ऐसे भी लिख सकते हैं ten upon fifteen and nine upon fifteen. तो आप देख पा रहे होंगे कि कौन बड़ा है। देखिए डिनोमिनेटर जब बड़ा बराबर हो गया तो जो न्यूमरेटर बड़ा होगा जिसका वही नंबर बड़ी होगी, मतलब कि टेन बड़ा है नाइन से, इसलिए ये नंबर टू बाई थ्री जो है थ्री बाई फाइव से बड़ी होगी। तो इसका मतलब रिजल्ट हमें मिल गया कि two by three must be greater than three upon five. Clear? लेकिन हमें बहुत सारे ग्रुप ऑफ नंबर्स दे देता है यदि, और हमें अरेंज रहता है, अरेंज करना रहता है कि वो असेंडिंग ऑर्डर में या डिसेंडिंग ऑर्डर में, तो वो कैसे करेंगे। तो let us take another example. इन सभी को हमें असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। तो सबसे पहले देखिए कि यदि डिनोमिनेटर में कहीं पर निगेटिव दिया हुआ है तो उसको पॉजिटिव कर लीजिए। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर करेंगे फाइव अपान ट्वेल्व, यह पॉजिटिव है कोई बात नहीं, यहाँ पर पॉजिटिव कर लेते हैं। तो पॉजिटिव करने का मतलब कि बस ये निगेटिव को यहाँ लगा देंगे, मतलब माइनस वन से मल्टीप्लाई करना होता है, बट आप माइंड में कर लेंगे माइनस वन से मल्टीप्लाई दोनों में। तो यहाँ पे आ जाएगा minus nine upon twenty four, ऐसे कर लीजिएगा। फिर यहाँ पर माइनस थ्री अपान फोर और ये सेवन अपान सिक्सटीन। अब हम क्या करेंगे, ट्वेल्व, ट्वेंटी फोर, फोर और सिक्सटीन, इन चारों का एलसीएम निकालेंगे। तो हम यहाँ पर निकाल लेते हैं फोर जा फोर्टी एट, सो इसका एलसीएम हम नीचे लिख लेंगे ऐसे फोर्टी एट। अब हम डिवाइड करेंगे इस नंबर से, डिनोमिनेटर से डिवाइड करेंगे इस नंबर में और देखेंगे कितना आ रहा है, और जितना आएगा उससे न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे यदि फोर्टी एट में तो फोर आएगा, ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट, फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो हम लिखेंगे यहाँ पर minus twenty comma twenty four से डिवाइड करेंगे तो टू आएगा, ट्वेंटी फोर टू जा फोर्टी एट होता है तो टू नाइन जा एटीन हो जाएगा तो माइनस एटीन। फोर से करेंगे तो फोर से डिवाइड करेंगे तो फोर वन जा फोर, फोर जा ट्वेल्व आएगा। ट्वेल्व से थ्री में मल्टीप्लाई कर देंगे तो ट्वेल्व थ्री जा thirty six, minus thirty six. अब सिक्सटीन से डिवाइड करेंगे थ्री आएगा, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन। ऐसे करके आप लिख लेंगे। अब यहाँ पर देखिए ये सारे क्या हैं, इंटीजर्स हैं, और इंटीजर्स को हम बड़ा छोटा करना यहाँ से समझ गए हैं। जो निगेटिव होगा, सबसे बड़ा निगेटिव होगा, समझ लीजिए सबसे छोटा होगा, मतलब माइनस थर्टी सिक्स सबसे छोटा है, तो ये पहले पहले आएगा, दिस इज फर्स्ट पोजीशन। उसके बाद इससे थोड़ा सा छोटा ये है सेकेंड पोजीशन, और ये उसके बाद थर्ड, और ये सबसे बड़ा है फोर। तो यदि हम लिखना चाहें इसको इंक्रीजिंग ऑर्डर में, तो इसका इंक्रीजिंग ऑर्डर होगा third minus thirty six upon forty eight पहले, अपान फोर्टी एट पहले, minus thirty six upon forty eight, और इससे बड़ा होगा second minus twenty upon forty eight, इससे बड़ा होगा minus eighteen upon forty eight, और इससे भी बड़ा होगा twenty one upon forty eight. लेकिन एक बात और जाननी है इसमें, ये तो एलसीएम लेकर के आपने इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखा है, अब हमें करस्पॉन्डिंगली इन सभी को अरेंज कर लेना है। देखिए माइनस थर्टी सिक्स यहाँ आ रहा था तो ये वाला नंबर है, तो इसको हम लिख सकते हैं माइनस थ्री अपान फोर यहाँ, फिर दूसरा ये माइनस ट्वेंटी था तो माइनस फाइव अपान ट्वेल्व यहाँ, उसके बाद माइनस एटीन यहाँ पे देखिए ये थर्ड वाला पोजीशन कौन सा है, ये माइनस एटीन वाला, माइनस एटीन ये है nine upon minus twenty four, लिख सकते हैं nine upon minus twenty four. अब यहाँ अरेंज करते हुए निगेटिव लिख सकते हैं यहाँ पर नीचे, और उसके बाद है लास्ट सेवन अपान सिक्सटीन, ये तो पॉजिटिव था तो ये बड़ा होगा ही होगा। तो ये हमने अरेंज कर लिया इंक्रीजिंग ऑर्डर में। तो ये है कंपेरिजन ऑफ रेशनल नंबर्स। तो बिना नंबर लाइन के कॉन्सेप्ट के कि कौन बड़ा है कौन छोटा है और एलसीएम निकाले बिना आप पता नहीं कर पाओगे कि कौन सा नंबर बड़ा होगा कौन सा नंबर छोटा होगा। और यहाँ पर एक और बात है, यदि डिनोमिनेटर पहले से ही बराबर दिया हुआ है, जैसे कि यहाँ पर मैं एक एग्जांपल लिख दूँ, और टू बाई सेवन और नाइन बाई सेवन, यदि ऐसे दे दिया, बोला कि कौन बड़ा है, तो देखिए डिनोमिनेटर पहले से ही बराबर है, तो केवल न्यूमिनेटर को चेक कर लो, न्यूमिनेटर जो बड़ा होगा वही नंबर बड़ी होगी, तो नाइन बड़ा है तो नाइन पाँच सेवन बड़ा होगा टू बाई सेवन से। ओके, चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं representation of rational numbers. Representation of rational numbers on number line. ध्यान दीजिएगा कैसे रिप्रेजेंट करोगे एक नंबर, एक रेशनल नंबर को नंबर लाइन पर। सबसे पहले आप ये जान लो कि रेशनल नंबर्स को ब्रॉडली दो भागों में डिवाइड कर सकते हो। पहला पहला जो डिवीजन है वो है proper rational numbers. Proper, proper rational numbers कौन कौन हो सकते हैं प्रॉपर rational numbers? जिसका न्यूमरेटर छोटा हो डिनोमिनेटर से, जैसे वन बाई टू, ठीक है, one by two, three by four, four upon five, like this. Negative में ले सकते हो आप, minus two upon five, minus three upon five, like this. These are proper rational numbers, क्योंकि न्यूमरेटर छोटा है। यदि हम केवल, अ, निगेटिव नंबर्स को ना लें, मतलब ये माइनस को छोड़ दीजिए, तो आप देखेंगे कि इसमें न्यूमरेटर बस छोटा है डिनोमिनेटर से, इनको बोलते हैं प्रॉपर। और दूसरा होते हैं इम्प्रॉपर, दूसरा ग्रुप होता है आपका इम्प्रॉपर। इम्प्रॉपर में क्या होगा, न्यूमरेटर बड़ा होना चाहिए, तो ले लेते हैं seven upon four, five upon four, three upon two, minus eight upon five, minus sixteen upon five, etcetera. Okay, तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मैं क्यों बता रहा हूँ प्रॉपर और इम्प्रॉपर, क्योंकि यहाँ पर इसका यूज़ करके हम आसानी से यहाँ पर इंप्लीमेंट कर सकते हैं, रिप्रेजेंट कर सकते हैं किसी भी Rational Number को Number Line पर। कैसे? यदि वो प्रॉपर नंबर होगा, कोई भी Rational Number लीजिए, यदि वो प्रॉपर है, मतलब न्यूमरेटर छोटा है डिनोमिनेटर से, तो हमेशा जीरो और वन या जीरो और माइनस वन के बीच में लाई करेगा, मतलब यहाँ से यहाँ तक। यदि वो पॉजिटिव हुआ, प्रॉपर है और पॉजिटिव है, तो जीरो और वन के बीच में लाई करेगा। एकदम इसको गांठ बाँध लीजिए, बिल्कुल सच है, ये सत्य है। <laughs> और यदि वो निगेटिव हुआ, प्रॉपर हुआ और निगेटिव हुआ, तो जीरो और माइनस वन के बीच में लाई करेगा। मतलब ये सारे, ये दोनों जीरो और माइनस वन के बीच में लाई करेंगे, और ये सब जीरो और वन के बीच में। और भी जितने भी आप सोच सकते हो, जितने भी प्रॉपर, जैसे कि मैं कहूँगा कि आप ये प्रॉपर में आप ले सकते हो इसको भी one hundred one upon one hundred two, this is also proper rational number, and this, uh, this number also lies between zero and one.
इस तरीके से आप जो भी सोच लो वो सारे के सारे ऐसे हैं। अब चलिए समझते हैं कि आखिर कोई प्रॉपर होगा तो कैसे रिप्रेजेंट करोगे इस नंबर लाइन पर। तो ये जो वन बाई टू है इसको रिप्रेजेंट करना होगा तो हम जान गए हैं पहले से कि ये प्रॉपर है तो जीरो और वन के बीच में लाई करेगा। तो रिप्रेजेंट करने के लिए हमें बस करना क्या है, इसके डिनोमिनेटर को देखना है। तो वन बाई टू को यदि हम रिप्रेजेंट करें तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं वन अपान टू। देखिए वन बाई टू में डिनोमिनेटर को ऑब्जर्व करिए टू है, और टू का मतलब ये होता, होता है कि जीरो और वन जो यहाँ पर लेंथ है उसको टू, टू पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, टू पार्ट्स में इक्वली डिवाइड करेंगे। तो जीरो और वन को हम टू पार्ट्स में इक्वली डिवाइड करने के लिए केवल बीच में एक लाइन ऐसे खींच दें तो दो भागों में डिवाइड हो गया, है कि नहीं। देखिए यहाँ पर एक ये और एक ये। अब ऊपर वाले को देखेंगे कि आखिर न्यूमरेटर क्या है, तो न्यूमरेटर वन है, तो वन ये बता रहा है कि जीरो से आगे जाएंगे वन स्टेप, मतलब यहाँ से जंप कर जाइए एक स्टेप, तो जो भी पॉइंट मिलेगा वही पॉइंट होगा इस नंबर का पोजीशन। तो वन बाई टू का पोजीशन यही है। क्लियर। थ्री अपन फोर को देख लेते हैं, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर डिनोमिनेटर क्या है, फोर है, और ये प्रॉपर नंबर है तो जीरो वन के बीच में लाई करेगा, और फोर डिनोमिनेटर होने के कारण हम जीरो और वन के जो ये लेंथ है उसको हम फोर इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। तो इसको फोर इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करने के लिए हमें थ्री लाइंस खींचनी पड़ेंगी, मीन्स एक यहाँ, एक, ये दो और ये तीन। तो हमने थ्री लाइंस खींचा बीच में और ये फोर इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो गया। तो ये हो गया वन टू थ्री फोर। अब इसमें ऊपर वाले न्यूमरेटर को देख करके काउंट करना है इधर से थ्री स्टेप, तो यहाँ से हो गया वन टू थ्री। ये जो तीसरा पोजीशन पर है यही यही पॉइंट है इस थ्री बाई फोर का पोजीशन। तो this is three upon four. Okay, तो हमने देख लिया ये कैसे होगा। वैसे ही फोर अपन फाइव कर सकते हैं आप, इसको फाइव पार्ट्स में डिवाइड करिएगा और फोर्थ पोजीशन पर जो होगा वही होगा। लेकिन एक बात और बताना चाहता हूं कि आप यहां पर देख पा रहे होंगे ये वाला पोजीशन तो है थ्री अपन फोर, बट ये किसका है, ये है आपका टू अपन फोर का। ये जो पोजीशन है वो टू अपन फोर है, ये जो पोजीशन है ये, ये आपका है वन अपन फोर। तो यहाँ पर थ्री नंबर्स का Representation हो चुका है, वन टू थ्री। मान जितने भागों में डिवाइड करोगे, जितने लाइन खींचोगे उसमें वो सब एक, एक नंबर लेस या एक नंबर अधिक एक दूसरे से होंगे। ऐसे करके आप कुछ और भी नंबर्स का Representation देख सकते हैं आप वहाँ पर।
अब निगेटिव नंबर को देख लेते हैं, एक माइनस टू वन फाइव, इसको रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये जीरो और माइनस वन के बीच में लाई करेगा। यहाँ पर डिनोमिनेटर फाइव है, तो फाइव डिनोमिनेटर होने के कारण जीरो और माइनस वन के जो लेंथ है उसको फाइव इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। तो वन टू थ्री फोर, हम चार यहाँ पर लाइन खींच दिए तो ये फाइव इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो गया। अब ये ऊपर देखेंगे न्यूमरेटर क्या है, टू है, टू है तो हम दो पोजीशन जंप करेंगे लेफ्ट साइड में जीरो से, तो ये वन पोजीशन फिर एक पोजीशन ये, तो ये जो दूसरा वाला ये जो पॉइंट हो गया, this is the position of minus two upon five, this is minus two upon five. तो उसके पहले वाला क्या है, माइनस वन अपन फाइव है, ये क्या है, माइनस वन अपन फाइव। इसके आगे वाला क्या है, थ्री अपन फाइव, ये जो है क्या है, माइनस थ्री अपन फाइव। इसके आगे वाला क्या है, माइनस फोर अपन फाइव, ये है आपका माइनस फोर अपन फाइव। आप समझ चुके होंगे कि कैसे हम करेंगे, प्रॉपर Rational Number रहेगा तो रिप्रेजेंट, ये केवल माइनस वन और वन के बीच में लाई करेगा, सिंपल। ओके, अब देखते हैं कि इम्प्रॉपर Rational Numbers कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। सेवन अपान फोर को पहले करते हैं, और आप जानते हैं कि यदि इम्प्रॉपर होगा तो सेवन अपान फोर को आप चेंज कर सकते हो मिक्स्ड फ्रैक्शन में। तो सबसे पहले पहले मिक्स्ड फ्रैक्शन में चेंज कर लो, तो फोर वन जा four, one whole three upon four ऐसा होगा। तो आप देख पा रहे होगे कि एक मिलेगा इंटीजर यहाँ पे, और यहाँ पर जो मिलेगा वो एक प्रॉपर Rational Number मिलेगा, ठीक है। हमेशा कोई भी इम्प्रॉपर होगा तो हमेशा उसको जब ब्रेक करोगे मिक्स्ड फ्रैक्शन में तो एक मिलेगा इंटीजर जो कंप्लीट होगा वन, और थ्री अपन फोर जो है एक एडिशनल प्रॉपर Rational Number मिल जाएगा, जो फ्रैक्शनल पार्ट कहते हैं जिसको। तो ऐसा करने के बाद ये जो वन बता रहा है वो बता रहा है कि जीरो और वन कंप्लीट है, मतलब हम यहाँ से यहाँ तक पहले ही जंप कर लेंगे, लेकिन ये पोजीशन नहीं है उसका, अभी आगे और भी जाना है। कितना जाना है, थ्री अपान फोर। तो थ्री अपान फोर कहाँ रिप्रेजेंट करेंगे, वन और टू के बीच में। कैसे करेंगे, जैसे हम प्रॉपर कर रहे थे, क्योंकि ये तो प्रॉपर ही है। तो थ्री अपान फोर को रिप्रेजेंट करने के लिए वन और टू के बीच में हम फोर इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, है ना। डिनोमिनेटर देखते हैं हम लोग, तो डिनोमिनेटर क्या है, फोर है। तो वन और टू के बीच का जो लेंथ है उसको हम फोर इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। उसके लिए हमें थ्री लाइंस खींचनी है बस, वन टू एंड थ्री। तो यहाँ पर फोर इक्वल पार्ट्स हो गए। अब उसमें से तीसरे वाले को लेना है, लेफ्ट साइड से। तो यहाँ से वन से स्टार्ट करेंगे हम, क्योंकि वन तक तो आ चुके हैं। यहाँ से वन टू थ्री, तो ये जो पॉइंट है यही पोजीशन है किस नंबर का, one whole three upon four का या फिर सेवन अपन फोर का। तो यहाँ हम लिख सकते हैं सेवन अपन फोर। उसके लेफ्ट वाला ये जो नंबर है ये किसका है, तो ये आपका है वन होल, यहाँ पर घटा दीजिए एक, थ्री में से एक कम कर दीजिए, टू अपन फोर, मैंने one whole two upon four का ये है। इसके पहले वाला क्या है, ये वाला position one whole one upon four, और जो भी राउंड ऑफ करने पर, जो भी मतलब इसको इम्प्रॉपर कन्वर्ट करने पर आएगा वो सारे नंबर्स हो जाएंगे। अब चलिए एक हम कर लेते हैं रिप्रेजेंट इसमें से निगेटिव, ऐसे। ओके देखिए अब माइनस सिक्सटीन अपन फाइव करना है। सबसे पहले इसको हम मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लेंगे। तो minus six upon five is equal to होगा माइनस, ब्रैकेट में आप देख लीजिए फाइव थ्री फिफ्टीन, थ्री होल आ रहा है, थ्री होल है और वन बचा है और फाइव। देखिए अब यहाँ पर थ्री कंप्लीट है, इसका मतलब निगेटिव में, यहाँ निगेटिव नंबर को देख करके हमें लेफ्ट साइड में जाना है थ्री पोजीशंस पहले। तो यहाँ से पहले थ्री पोजीशन जंप कर लीजिए, तो वन टू एंड थ्री, यहाँ तक तो आ गए केवल इस थ्री को देख करके। अब वन अपन फाइव ये बता रहा है कि इसके आगे आने वाला जो इंटरवल है, मतलब माइनस थ्री और फोर के बीच का जो लेंथ है, उसको हम फाइव इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे और वन पहला पोजीशन ले लेंगे। तो फाइव इक्वल पार्ट्स में करने के लिए इसको हमें फोर लाइंस ड्रा करनी पड़ेंगी, जो कि होगा ऐसे one two three and four. तो फाइव लाइंस ड्रा कर दिया हमने और इसके ऊपर वाला न्यूमरेटर वन है, तो हम यहाँ से एक पोजीशन जंप करेंगे ये, तो ये वाला जो पोजीशन होगा यही पोजीशन होगा माइनस सिक्सटीन अपन फाइव का। This is minus sixteen upon five. Clear? बहुत आसान है, बस मिक्स, यदि इम्प्रॉपर होगा तो मिक्स्ड में बदलो और फिर ऐसे रिप्रेजेंट कर लो। यदि प्रॉपर है तब तो कोई बात ही नहीं है, माइनस वन और वन के बीच में लाई करेगा। यदि निगेटिव है तो माइनस वन और जीरो के बीच में लाई करेगा, यदि पॉजिटिव है तो जीरो और वन के बीच में लाई करेगा। और कैसे करते हैं, डिनोमिनेटर को पहले देखते हैं, डिनोमिनेटर जो रहेगा उतने पार्ट्स करेंगे स्पेस को, उस लेंथ को, उसके बाद जो न्यूमरेटर होता है उतने पोजीशंस कूद जाएंगे। ठीक है, समझ में आ गया होगा। तो इस चैप्टर में इतना ही, सॉरी इस वीडियो में इतना ही, और फिर अगले वीडियो के लिए आप जरूर देखिएगा। Okay, thank you so much for watching.